हेलो दोस्तों, वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। Pensioners, family pensioners as well as कर्मचारियों के लिए मैं तीन से चार बहुत ही बड़े और लेटेस्ट अपडेट लेकर आया हूँ, जिसका सीधा सीधा असर आपकी सैलरी, आपकी पेंशन, आपकी फैमिली पेंशन पर पड़ने वाला है। पहली खबर आपको मैं देने वाला हूँ O R O P two के एरियर्स की अगली किस्त कब आपके खातों में पहुँचेगी, एग्जैक्ट डेट के साथ में सारी चीज़ें ऑफिशियल लेटर के साथ में बताऊंगा। साथ ही साथ दूसरी बड़ी अपडेट आ रही है, डीए और डीआर जैसे ही 50 परसेंट क्रॉस करेगा तो क्या वो मर्ज कर दिया जाएगा। अभी मीडिया में ऐसी बहुत सारी खबरें चल रही हैं, आपने भी बहुत सारे ग्रुप्स में ऐसी चीज़ें देखी होंगी कि डीए 50 परसेंट होने पर उसको ऑफिशियली मर्ज कर दिया जाएगा। साथ ही साथ तीसरी बड़ी अपडेट मैं आपको देने वाला हूँ, दिसंबर मंथ के सैलरी, पेंशन और फैमिली पेंशन को अपने तय समय से यानी लास्ट वर्किंग डे से पहले क्या खातों में क्रेडिट कर दिया जाएगा, उस पर भी बड़े अपडेट देने वाला हूँ। तीनों की तीनों खबरें बहुत ही इंपॉर्टेंट और लेटेस्ट है, पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, सब्सक्राइब के ब्लैक बटन को प्रेस करके। साथ ही साथ आप हमारे वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए घंटे के निशान को जरूर प्रेस करिए, तभी आपके पास हमारी वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आ पाएगी और आप हमारे वीडियोस को इसी तरीके से आगे भी वॉच कर पाएंगे। सबसे पहली खबर दे देता हूँ मैं, O R O P two के जो फोर्थ इंस्टॉलमेंट्स या बोल सकते हैं लास्ट इंस्टॉलमेंट्स है वो कब आपके खातों में पहुंचेगी, तो बताया ये जा रहा है कि O R O P two के चौथी इंस्टॉलमेंट्स जो है फरवरी मंथ में कभी भी आपके खातों में पहुंचा दी जाएगी। साथ ही साथ आपकी ये चौथी इंस्टॉलमेंट्स है और O R O P two के जो एरियर्स की जो भी इंस्टॉलमेंट्स तय होती हैं उसके हिसाब से फरवरी मंथ में आपको O R O P two के एरियर्स की चौथी इंस्टॉलमेंट आपके खाते में पहुँचा दी पहुंचा दी जाएगी। साथ ही साथ इसके बाद जो दूसरी बड़ी खबर आ रही है वो जैसे ही आपका डीए और डीआर जनवरी 2024 में 50 परसेंट क्रॉस करेगा, उसके बाद आपके महंगाई भत्ते और महंगाई राहत को 50 परसेंट के साथ में मर्ज कर दिया जाएगा। ऐसे आपने भी ये खबरें पढ़ी होंगी, प्रिंट मीडिया और कई अदर जो सोर्सेस हैं उनके जरिए ये खबर आ रही है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जैसे ही डीए 50 परसेंट पड़ेगा बढ़ेगा तो आपकी बेसिक जो पेंशन होगी, बेसिक सैलरी होगी, वो ऑटोमेटिक उसका आधा उसमें ऐड हो जाएगा। उसमें मर्ज करने की कोई भी बात ऐसी ऑफिशियल अभी तक ऐसी जानकारी निकल कर नहीं आ रही है। हालांकि आपको जानकारी के लिए बता दूं कि कर्मचारियों के लिए डीए 50 परसेंट पर बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आएगा, क्योंकि उनके एचआरए यानी कि हाउस रेंट अलाउंसेस में फिर से बढ़ोतरी होने जा रही है। आपको जानकारी के लिए बता दूं कि सातवें वेतन आयोग के रिकमेंडेशंस के हिसाब से जैसे डीए 50 परसेंट क्रॉस करेगा तो उनके जो एचआरए इस टाइम में करंट में 9, 18 और 27 परसेंट, नाइन यानी कि नाइन, एट, एटीन और ट्वेंटी सेवन परसेंट है, उसको बढ़ा करके टेन, ट्वेंटी और थर्टी परसेंट कर दिया जाएगा। ऐसे में पेंशनर्स, कर्मचारियों और फैमिली पेंशनर्स, स्पेशली कर्मचारियों के लिए बहुत ज़्यादा राहत की खबर होगी, क्योंकि जनवरी में बहुत सारे पेंशनर्स, बहुत सारे कर्मचारियों का सैलरी में बढ़ोतरी तो होती है, एनुअल इंक्रीमेंट होता है, उसके साथ में तीन परसेंट एक्स्ट्रा मिलेगा और डीए भी बढ़ेगा, तो दस परसेंट तक, बारह परसेंट तक यानी कि कर्मचारियों के लिए बहुत बहुत बड़ी बढ़ोतरी होगी, जो कि एक अच्छा खासा मार्जिन है पेंशन कर्मचारियों के लिए। ये बात करें पेंशनर्स के लिए तो डीए और डीआर मर्ज होने की ऐसी कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट अभी तक सरकार की तरफ से नहीं की गई है, लेकिन जैसे ही डीआर और डीए जो है फिफ्टी परसेंट क्रॉस करेगा तो उसमें पेंशनर्स को बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी, क्योंकि उसमें मर्ज होने की बात नहीं कही है, उनकी बेसिक पेंशन का ऑटोमेटिक वो आधा उसमें ऐड हो जाएगा, उसमें कोई भी पुरानी बात नहीं नहीं है। बात करते हैं हम नेक्स्ट बड़ी खबर की, जो कि निकल कर आ रही है दिसंबर मंथ की सैलरी और पेंशन पर। तो जैसा कि आप सभी को पता है, मोस्टली पेंशनर्स और कर्मचारियों की तो खैर लास्ट वर्किंग डे में ही सैलरी पेंशन सैलरी उनके खातों में क्रेडिट हो जाती है, लेकिन जो पेंशनर्स हैं उनके अलग अलग गेटवेज होते हैं, अलग अलग माध्यम होते हैं, इसलिए उनकी पेंशन कभी-कभी अपने तय समय से थोड़ी सी लेट हो जाती है। तो इस बार उनतीस तारीख को सैलरी और पेंशन आपके खातों में पहुंचेगी, यानी दो दिन पहले। उसका रीज़न बहुत बड़ा नहीं है, वो लास्ट वर्किंग डे ही है उनतीस तारीख, इसलिए कर्मचारियों, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स की जो सैलरी होगी, जो पेंशन होगी, जो फैमिली पेंशन होगी, वो उनके खातों में पहले ही क्रेडिट कर दी जाएगी, उसमें कोई भी नई बड़ी बात नहीं है। तो समय से, हाँ ये कह सकते हैं कि समय से पहले, दो दिन पहले ज़रूर आपके खातों में आपकी सैलरी, आपकी पेंशन, आपकी फैमिली पेंशन आपके खातों में पहुंचा दी जाएगी। तो आप ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट था, तीनों की तीनों खबरें बहुत अच्छी थी, बहुत इंपॉर्टेंट थी, आपके लिए फ़ायदा पहुंचाने वाली थी। साथ ही साथ आप कमेंट करके हमें ये भी बताइएगा क्या क्या पेंशनर्स को भी पचास परसेंट डी ए के बाद में उनको कुछ अलग से बेनिफिट दिए जाने चाहिए। अगर आप सोचते हैं कमेंट में, कमेंट बॉक्स में यस लिखिएगा, और आपको लगता है कि नहीं दिया जाना चाहिए तो कमेंट बॉक्स में नो जरूर लिखिएगा। साथ ही साथ आपके जो भी रिकमेंडेशंस है वो कमेंट बॉक्स में लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। ऐसी न्यूज़ इन्फॉर्मेशन अपडेट्स के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.